जय श्री राम प्यारे भक्तों, ये संकेत बताता है कि आपकी सारी समस्याओं का समाधान श्री राम जी शीघ्र ही करेंगे। कौन सा वो संकेत है प्यारे भक्तों, जानने के लिए अंत तक बने रहिएगा, एक एक शब्द को ध्यान से सुन लीजिएगा। और हमारा दूसरा चैनल है ज्ञान दूत, आप उसकी वीडियोस देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी। ये किसी का कमेंट आया है वंदना जी का, इन्होंने लिखा है, जय श्री राम माता जी, श्री राम बाल रूप में तपस्वी के भेष में दिखे तो इसका क्या मतलब है? तो प्यारे भक्तों, बहुत ही अच्छा मतलब है इस स्वप्न का, जो इनको भगवान राम बाल रूप में और तपस्वी के भेष में दिखे हैं। शुभ इसका अर्थ है, आप सभी जान लीजिए, क्योंकि हो सकता है ऐसा ही स्वप्न आपको भी आ जाए तो फिर आप अपने सपन का अर्थ आसानी से जान पाओगे। ये सपन बताता है आप हर दुश्मनों पर विजय प्राप्त करेंगे, शत्रुओं पर यानी कि आप विजय प्राप्त करोगे। आपको अब सही कार्य करने से बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं, यानी कि आप कोई धार्मिक कार्य करते हो और आप में उसमें पहले विघ्न आ रहा था तो अब आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, वो काम आप करें और आपको सफलता प्राप्त होगी। और एक ये संकेत बताता है कि आप कोई भी किसी भी तरह की पूजा करें, सारी पूजा सफल होगी। और एक संकेत बताता है ये सपना कि आपका भजन ध्यान सुमरिन में मन ज़्यादा से ज़्यादा लगेगा, अगर आप भजन ध्यान नाम जप करते हैं तो। और अगर आपका भजन ध्यान नहीं करते हैं तो आप ये सब अभी से शुरू कर दीजिए, समझ लो आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है। देखो प्यारे भक्तों, इनको भगवान राम तपस्वी के भेष में दिखे हैं। तो जब भगवान राम ने तपस्वी के भेष में वन में जाकर ऋषियों के दुख दूर किए, उनकी समस्याएं दुख दूर किए और अनंत लोगों की समस्याएं दुख दूर की और लंका पर विजय प्राप्त की, यानी कि जो भी शत्रु थे भगवान के उन सब पर विजय प्राप्त की, विभीषण को राज तिलक किया और क्या सुग्रीव को राज तिलक किया, बाली को मारा। तो इसी तरह से आपके भी जितने भी शत्रु हैं वो सभी मतलब परास्त हो जाएंगे। यहाँ तक कि आपके काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार रूपी जो पांच शत्रु होते हैं सबसे बड़े इंसान के, उन पर भी आप विजय प्राप्त कर सकते।
और इस स्वप्न का ये भी अर्थ है प्यारे भक्तों कि आपकी जिन्होंने भी ये स्वप्न देखा है उनकी सारी समस्याएं, सारे दुख, सारे विघ्न, सारी विपत्ति भगवान राम स्वयं अति शीघ्र दूर करेंगे। इनके जीवन में, आने वाले जीवन में यानी कि सुख ही सुख होगा।
असफलता सफलता में बदल जाएगी, दुख सुख में बदल जाएगा, हानि लाभ में बदल जाएगी।
हो बशर्ते कि आप भगवान राम की भक्ति को ना छोड़ें, निरंतरता से उनकी भक्ति करते रहेंगे तो। तो आप समझ गए होंगे प्यारे भक्तों, आपका भी किसी का भी कोई स्वप्न है, कोई भी प्रश्न है, कमेंट अवश्य कीजिएगा। और देखो थोड़ी सी देरी हो जाती है क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं सपनों का अर्थ जानने के बारे में, और सबके आध्यात्मिक क्षेत्र से जुड़े हमें बहुत खुशी होती है कि आप भगवान से जुड़ के अपना कल्याण करना चाहते हो। तो हम अगर थोड़ा सा लेट भी हो, एक दो दिन लग जाए, तो आप के लिए हम निश्चित ही बना के देंगे वीडियो। अगर हम भूल जाएं क्योंकि कमेंट नीचे चले जाते हैं तो हम आपसे क्षमा चाहते हैं और आप उस कमेंट को दोबारा कर दीजिएगा। फिर कई बार ध्यान नहीं रहता, कमेंट हमें मिलता नहीं है फिर, क्योंकि पता नहीं हज़ारों कमेंट आते हैं प्रतिदिन। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्यारे भक्तों।